Hello everyone, this is Kapil Kadian, your science Guruji. इस वीडियो के अंदर आपके लेके आए हैं most important topic for your final board exam. तो आज हम डिस्कस करेंगे Markovnikov Rule और Anti Markovnikov Rule, जिसके अकॉर्डिंग board exam में काफ़ी क्वेश्चन पुट अप किए जाते हैं। तो आज प्रॉपर एक्सप्लेन करेंगे अपनी इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए और जो भी फ्रेंड्स मेरे साथ फर्स्ट टाइम जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं Markovnikov Rule क्या होता है कि the negative part of the reagent will be attached to the unsaturated carbon which have a lesser number of a hydrogen atom. तो देखिए बेसिकली बच्चों ये हमारे पास डेफिनेशन रहेगी Markovnikov Rule की। अब यहाँ पर हमने क्या लिया, C S three C H double bond C H two, तो ये हमारे पास कार्बन वन टू थ्री, तो ये क्या बन गया, प्रोपीन बन गया। अब इसके अंदर आपने क्या डाल दिया, एच बी आर। अब एच बी आर हमारे पास क्या होता है, एच के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव, बी आर के ऊपर पार्शियल नेगेटिव। अब जो मार्कोनिकोव की डेफिनेशन है वो क्या कहती है कि जो नेगेटिव पार्ट है किसी भी रिएजेंट का वो कहाँ पर अटैच होगा, less number of a hydrogen with a unsaturated carbon. Unsaturated carbon किसे कहते हैं, जिसमें कार्बन विद कार्बन क्या होंगे, डबल बॉन्ड। और यही डेफिनेशन क्या कहती है कि जो पॉजिटिव पार्ट है किसी भी रिएजेंट का वो कहाँ पर अटैच होगा, more number of a hydrogen in a unsaturated carbon. क्योंकि मोर नंबर हाइड्रोजन कहाँ पर है बच्चों, यहाँ पर टू हाइड्रोजन है, इधर क्या है हमारे पास वन। तो जो नेगेटिव पार्ट है वो तो कहाँ पर जाएगा बेसिकली Markovnikov Rule के अंदर, जहाँ पर बिल्कुल कम हाइड्रोजन है। और जो पॉजिटिव पार्ट है वो कहाँ पर जाएगा, जहाँ पर more number of a hydrogen है अनसैचुरेटेड कार्बन के बीच में। तो हमारे पास फिर किसकी फॉर्मेशन बन के आएगी, सी एस थ्री, और सी एच पे क्या अटैच हो गया बच्चों, बी आर अटैच हो गया, और यहाँ पर सी एच टू से जो बॉन्ड था ये इसकी क्लीवेज होगी तो ये सी एच थ्री बन जाएगा। तो फॉर्मेशन किसकी आएगी हमारे पास, वन टू थ्री, तो टू पे हमारे पास ब्रोमो और ये क्या बन गया, प्रोपेन बन गया। तो इस केस में Markovnikov Rule के अंदर बेसिकली बच्चों क्या बनती है, ब्रांच बनती है, ये आपने याद रखना है। सेकंड यदि हम बात करते हैं Anti Markovnikov Rule, तो Anti Markovnikov Rule काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर इसका जो सेकंड नेम है Peroxide Effect कहते हैं, थर्ड नेम इसका कार्स इफेक्ट है। अब मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ यहाँ पर बेसिकली बच्चों Markovnikov Rule के अंदर एच सी एल भी हो सकता है, एच बी आर भी हो सकता है, एच आई भी हो सकता है, इसमें कोई भी हो सकता है। बट एंटी मार्कोनिक के अंदर ओनली किसके लिए एप्लीकेबल है, ये एच बी आर के लिए एप्लीकेबल है। तो इसकी डेफिनेशन सबसे पहले कर लेते हैं एंटी मार्कोनिकोव की। अब एंटी मार्कोनिकोव के अंदर की negative part of the reagent will be attach to the unsaturated carbon की which has a more number of a hydrogen. अब it is applicable only for, किसके लिए एप्लीकेबल है बच्चों, ये एच बी आर के लिए, और ये किसकी प्रेजेंस में होता है, पेरोक्साइड की प्रेजेंस में ये रिएक्शन अकर होती है। अब यहाँ से रिएक्शन समझिए, सबसे पहले हमने क्या लिया, प्रोपीन ही ले लिया, C S three C H double bond C H two plus इसके अंदर क्या डाला, एच बी आर। इसमें कैटलिस्ट यूज करोगे आप जिसका नाम रहेगा पेरोक्साइड। पेरोक्साइड हमारे पास बेसिकली बच्चों एच टू ओ टू हो सकता है इस टाइप से। अब इसके अंदर हाइड्रोजन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव, बी आर के ऊपर पार्शियल नेगेटिव।
अब जो Anti Markovnikov की डेफिनेशन क्या कहती है कि जो हमारे पास नेगेटिव पार्ट है किसी भी रिएजेंट का, वो कहाँ पर अटैच होगा, more number of a hydrogen के ऊपर, जहाँ पर कार्बन विद कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड हो। जो पॉजिटिव पार्ट है वो बेसिकली कहाँ पर जाएगा बच्चों, जहाँ पर less number of a hydrogen in a unsaturated carbon. तो जो फॉर्मेशन बनेगी इसके अंदर वो क्या बनेगी, C S three, C H two, C H two और B R. This is a bromopropane. तो किसकी फॉर्मेशन आएगी यहाँ पर, एक स्ट्रेट चेन की फॉर्मेशन आएगी in case of a anti Markovnikov. और यदि मार्कोनिकोव की बात करें बच्चों, यहाँ पर इसमें क्या बनेगी, ब्रांच बनेगी। तो ये हमारे पास काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला आपके board exam के लिए, क्योंकि इसके ऊपर एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहाँ पर कन्वर्जेंस पूछी जाती है एग्जाम्स के अंदर। बस ये अपने ये याद रखना है, मार्कोनिकोव के अंदर आप यहाँ पर एच बी आर ले सकते हो, एच सी एल ले सकते हो, एच आई ले सकते हो, वाटर मॉलिक्यूल ले सकते हो, ये किसी के लिए भी एप्लीकेबल होता है। बट जो Anti Markovnikov Rule है ये only applicable for is a H B R in the presence of a peroxide. बस ये आपने डेफिनेशन के अकॉर्डिंग कर लेना है, बिल्कुल मैंने यहाँ प्रॉपर वे से मेंशन किया हुआ है। तो ये था हमारे पास most important task for your board exam. तो thanks for watching. Next video के अंदर फिर आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट टिप एंड tricks लेके आएंगे। तो तब तक जय हिंद, जय भारत।